अगर आपने बच्पन से ही हिलाना शुरू कर दिया था बच्पन से ही हिला हिला कर मास्टर वेशन कर करके आपने अपने लिंग की ताकत को खो दिया है जिसकी वजह से आज आपका बीर्य दो से तीन मिनट के अंदर जढ़ जाता है तो आप इस आउसदी का इस्तमाल करें इतना जादा जोस भरा हुआ है इस ओसधी में तो चलिए जाने इस ओसधी के बारे में इस से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले जो नामर्द हैं नपुनसक हैं उन्हें मर्द बनाएगा उन्हें संभोग करने की टाइमिंग परदान करता है ओसधी जो लोग बिल्कुल जहंड हो गए हैं जिनका लिंग जरासा भी खड़ा नहीं होता उनके लिंग को टाइट करने में मदद करता है तो चलिए जाने इस आउसधी का इस्तमाल कैसे करना है इस आउसधी को तयार करने के लिए आपको सिर्फ दो चीजों की जरूरत पड़ेगी सबसे पहली चीज आपको चाहिए गुड और दूसरी चीज आपको चाहिए लॉंग लॉंग और गुड का इस्तमाल करके आप अपने जोस को बढ़ा सकते हैं पहले के राजा महराजा इसी लॉंग और गुड का इस्तमाल करके सौसो राणियों की ठुकाई करके सौसो राणियों का पानी जाड़ देते थे क्योंकि इतना जादा जोस भरा हुआ है इस ओसदी में तो चलिए जाने सबसे पहले आपको 25 ग्राम की मातरा में लॉंग लेना है और उसे कूट कर पीस कर बिलकुल पाउडर कर लेना है आपको लॉंग को पीस करके पाउडर करके किसी काच के जार में भर कर रखना है और प्रति दिन सुबह साम दोनों टाइम खाना खाने के बाद आपको आधा चम्मच की मातरा में लॉंग का चोड लें और एक छोटा सा गुड का टुकडा आपको इसे फोड कर बिल्कुल अच्छी तरीके से फोड कर दोनों मिक्स कर लेना है लॉंग का आधा चम्मच और छोटा सा गुड का टुकडा दोनों मिक्स करके आपको इसे चबा चबा करके खाना है चबा चबा कर खाने के बाद आपको पांच मिनट तक लगभग पांच से दस मिनट तक आपको किसी भी चीज का सेवन नहीं करना है दस मिनट के बाद आप पानी का सेवन करें आपके नस नस में जोस आएगा ताकत आएगी आपकी मरदाना ताकत बहुत ही आसानी से बढ़ जाएगी जोस और मरदाना ताकत बढ़ाने की यह सबसे फाइदे मंद और चमतकारी और सधी है तो वीडियो पसंद आई तो लाइक करें सेयर करें बाई बाई फ्रेंड